समय और शिक्षा का सही उपयोग ही व्यक्ति को सफल बनाता है। हेलो गाइस, मैं लव प्रकाश गोम में आप सभी का वेलकम करता हूं यूट्यूब चैनल CAPTAIN AGRO में। गाइस, जैसा कि आप सबको पता है कि आपका कृषि पर्यवेक्षक का एग्जाम 18 सितंबर 2021 को है। आज डेट है 2 सितंबर 2021, गिनती के 15 दिन हमारे पास हैं। इन 15 दिनों में किस तरीके से हम तैयारी करें ताकि हमारा सिलेक्शन हो जाए, आज इस टॉपिक के ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, पास में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे।
Welcome to CAPTAIN AGRO friends.
आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। 15 दिन हैं, इन 15 दिन के अंदर हम क्या पढ़े, किस तरीके से पढ़े, कितना समय हमें किस सब्जेक्ट को देना है, हमारे पढ़ने का लेवल क्या होगा ताकि हमारे सिलेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा से ज़्यादा हो जाए। आपने एक लाइन सुनी होगी कि बिना रणनीति के कोई भी युद्ध नहीं जीता जाता, मतलब बिना प्लानिंग के कोई भी कार्य हमारा सफल नहीं होता है। तो अगर हमें सफल कार्य को बनाना है या कार्य हमारा सफल हो जाए तो उसके लिए हमें एक रणनीति तैयार करनी पड़ेगी, तभी जाके हम उस चीज में सफल हो सकते हैं। तो आइए देखते हैं, आज हम बात करेंगे 15 days strategy या रणनीति। एक लाइन है यहाँ पर, समय और शिक्षा का सही उपयोग। अगर समय के साथ साथ आपने शिक्षा का सही उपयोग कर लिया तो आपका जो भी आपका गोल है उसमें आप जरूर सफल हो जाओगे। आइए अब हम बात करते हैं कृषि पर्यवेक्षक के ऊपर। जैसा कि आप सबको पता है कि हमारे कृषि पर्यवेक्षक का जो सिलेबस है इसमें agriculture के 60 क्वेश्चन आते हैं, राजस्थान जीके के 25 क्वेश्चन आते हैं और हिंदी ग्रामर के हमारे 15 क्वेश्चन आते हैं। ये हमारे एग्जाम का पैटर्न है। अब यहाँ पर भी agriculture के अंदर एग्रोनॉमी के 20 क्वेश्चन हैं, हॉर्टिकल्चर के 20 क्वेश्चन हैं, एनिमल हस्बेंड्री के 20 क्वेश्चन हैं। राजस्थान जीके में भी 3 सब्जेक्ट हैं, कल्चर है, जियोग्राफी है और हिस्ट्री है, और हमारे हिंदी में हिंदी ग्रामर है, इसके 15 क्वेश्चन हैं। अब सबसे पहले हम ये डिसाइड करें कि इन 15 दिन के अंदर हम कितने कितने घंटे किस किस सब्जेक्ट को दें और किस किस समय पे हमें कौन कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा हमारे सिलेबस को कवर कर सकें। तो सबसे पहले बेसिक टाइम टेबल में आपको बताता हूं कि कितने घंटे आपको किस सब्जेक्ट को देना है। तो आइए बात करते हैं agriculture की। अगर मैं बात करूं तो agriculture में 3 सब्जेक्ट हमारे पास हैं। पहला एग्रोनॉमी, सस्य विज्ञान, इसको आपको 2 घंटे देने हैं। बिल्कुल सिंपल सा वीडियो है, आराम से आपको समझ में आ जाएगा अगर आपका पूरा फोकस बोर्ड पर होगा।
हॉर्टिकल्चर, इसको भी आपको दो घंटे देने हैं और एनिमल हस्बेंड्री पशुपालन विज्ञान, इसको आपको डेढ़ घंटा देना है। कहने का मतलब है जो agriculture है वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा साढ़े पांच घंटे के अंदर अंदर। यहाँ पर एनिमल हस्बेंड्री को समय कम इसलिए हमने दिया है क्योंकि इसका syllabus इन दोनों सब्जेक्ट की अपेक्षा कम है। सबसे पहली बात, ये वीडियो उन्हीं के लिए ज्यादा कारगर होगा जिन्होंने अपना syllabus कम से कम एक बार पढ़ रखा है, और अगर ज्यादा बार पढ़ रखा है तो बहुत बढ़िया बात है, बट कम से कम जिन्होंने अपना syllabus एक बार कंप्लीट कर रखा है उनके लिए वीडियो काफी ज्यादा फायदेमंद साबित होने वाला है। तो एग्रोनॉमी को हमने दो घंटे दिए, हॉर्टिकल्चर को भी हमने दो घंटे दिए और एनिमल हस्बेंड्री को हमने डेढ़ घंटा दिया। अब हम बात करते हैं राजस्थान जीके। जो राजस्थान जीके हैं इसके 25 क्वेश्चन आते हैं और इन 25 क्वेश्चन को करने के लिए इन 15 दिन के अंदर अंदर हमें रोजाना इसको अढ़ाई घंटे का समय देना ही होगा। तो हमें राजस्थान जीके को अढ़ाई घंटे देने हैं। और मैं बात करूं हिंदी, तो हिंदी का syllabus भी कम है और इसके 15 क्वेश्चन आते हैं। ये 15 क्वेश्चन हमें सही करने के लिए डेढ़ घंटा हमें हिंदी को देना पड़ेगा। तो ये तो हमारा टाइम टेबल हो गया, करीबन करीबन आठ से नौ या साढ़े नौ घंटे के आसपास ही आपके पास होंगे अगर आप इनको जोड़ोगे। तो, तो बात हो गई घंटों की कि कितना घंटे हमें किस सब्जेक्ट को देना है। अब सबसे अहम बात कि कौन सा सब्जेक्ट हम कब पढ़ें, क्योंकि समय जो है ना वो तो निकलता जाएगा, आप नहीं पढ़ोगे तब भी समय निकलेगा। 18 सितंबर आएगी, चाहे आप पढ़ो या मत पढ़ो, तो पढ़ना तो पड़ेगा। क्यों ना इन दिनों में, इन 15 दिनों के अंदर अंदर अच्छे तरीके से टाइम टेबल का मैनेजमेंट बना के हम पढ़े ताकि हमारा सिलेक्शन हो जाए या हम ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाए। आपने तो देख लिया कि कितने घंटे क्या-क्या पढ़ना है। अब मैं बात कर रहा हूं टाइम मैनेजमेंट की कि कब कौन सा सब्जेक्ट पढ़ोगे। तो आइए आपके दिन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप सभी को रोजाना पांच बजे उठना है। मैं मॉर्निंग से आपका टाइम टेबल स्टार्ट कर रहा हूं, बड़े ध्यान से सुनना। आप सभी को मॉर्निंग को पांच बजे उठना है और पांच बजे उठने के बाद साढ़े पांच बजे तक आपके जो भी दिनचर्या के जो भी वर्क हैं आप उनको कर लें। आई होप आप समझ गए होंगे। और आपका टाइम अब स्टार्ट होता है फाइव थर्टी से। आपका जो टाइम टेबल है 5:30 AM से स्टार्ट होता है और आपको साढ़े पांच बजे मॉर्निंग साढ़े पांच बजे कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, तो आपको राजस्थान जीके पढ़ना है। क्या पढ़ना है? राजस्थान जीके। साढ़े पांच बजे जब आप पढ़ने बैठोगे तो साढ़े पांच से लेकर आठ बजे तक, साढ़े पांच से लेकर आठ बजे तक कंटिन्यू आपको राजस्थान जीके को पढ़ना है, जिसमें आपके अढ़ाई घंटे कंप्लीट हो जाएंगे। कहां तक? आठ बजे तक। अब आठ बजे के बाद आपको जो भी काम करना है, जैसे कि आपको नाश्ता करना है, नहाना है, और भी आपके कार्य हैं, वो सारे के सारे कार्य आप कर ले 8 से 10 बजे तक। मतलब 2 घंटे का रेस्ट, अढ़ाई घंटे आपने पढ़ा और फिर 2 घंटे का रेस्ट आपको मिल रहा है जिसमें आप अपना वर्क कर ले, ठीक है। क्या जो भी आपका वर्क होता है, जैसे कि सबसे इंपॉर्टेंट आपका नाश्ता, नाश्ता बहुत जरूरी है क्योंकि खाली पेट होगा तो दिमाग काम नहीं करेगा। तो नाश्ता कर ले, नहा ले अच्छे तरीके से, जो भी आपके कोई काम है उन सबको आप कंप्लीट कर ले 10 बजे तक। वापस 10 बजे से आपके क्लास स्टार्ट होगी किसकी, हिंदी की, और आप 10 AM से लेकर 11:30 AM तक हिंदी पढ़ोगे। ये डेढ़ घंटा, कौन सा, ये हिंदी का जो डेढ़ घंटा है आप कवर करोगे कब, 10 से 11:30 बजे तक। देखो अभी 12 नहीं बजे, मतलब अभी आधा दिन नहीं हुआ, जिसमें आपने क्या कर लिया है, राजस्थान जीके और हिंदी को कवर कर लिया है। अब सिर्फ और सिर्फ आपके पास बचा क्या, तो agriculture. लेकिन ये रणनीति आपको कंटिन्यू 15 दिन तक अपनानी है। अगर 15 दिन तक अपना लोगे ना तो ये तो मुझे पता नहीं कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, लेकिन आपको बहुत ज्यादा फायदा इस रणनीति से होने वाला है। तो अभी देखो 12 नहीं बजे हैं, 5:30 बजे से हमने हमारा टाइम स्टार्ट किया था, 11:30 बज गए। इसके बीच में हमने 2 घंटे का रेस्ट भी लिया है, जिसमें हमने राजस्थान जीके को भी पढ़ लिया है और हिंदी को भी पढ़ लिया है। आओ इसी टाइम टेबल को आगे बढ़ाते हैं। अब 11:30 बजे के बाद में वापस आपको लेना है ब्रेक, और कब तक, तो 2 बजे तक। 12, 1, 2, वापस अढ़ाई घंटे का ब्रेक है, जिसमें आप चाहो तो खाना खा सकते हो फिर से अच्छे से। और आप अगर आपको सोने की बुरी आदत है तो आप 1 घंटे की नींद भी ले सकते हो, क्योंकि 11:30 से 2 बजे तक कोई क्लास नहीं है, क्योंकि समय ऐसा होता है उस समय आपको नींद आएगी, क्योंकि रात में भी कम से कम 6 घंटे आपको सोना है। लेकिन अगर दिन में किसी को सोने की आदत है तो आप 1 घंटा नींद निकाल सकते हो, क्योंकि पूरे अढ़ाई घंटे आपके पास है। और हो सकता है कि आप पढ़ो, या आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट मैं आपको एक टाइम टेबल बता रहा हूं, इसके अकॉर्डिंग आपको चलना है। तो आओ आगे बढ़ते हैं। 5:30 से 8 आपने राजस्थान जी के पढ़ा है, 10 से 11:30 आपने हिंदी को पढ़ा है, उसके बाद 11:30 से 2 बजे तक का ब्रेक है, और अब आपको agriculture स्टार्ट करना है। और agriculture के अंदर सस्य विज्ञान, एग्रोनॉमी, इसके 20 क्वेश्चन आते हैं, और ये 20 क्वेश्चन आपको सही करने के लिए इन 15 दिन के अंदर अंदर रोजाना आपको 2 बजे से वापस आपकी लाइफ स्टार्ट हो जाएगी। दोपहर 2 बजे से लेकर दोपहर 4 बजे तक आपको सस्य विज्ञान पढ़ना है। क्या पढ़ना है? एग्रोनॉमी। आपने बहुत रेस्ट कर लिया इससे पहले, ठीक है, तो बिल्कुल अच्छे से जोश के साथ पढ़ना। एग्रोनॉमी सस्य विज्ञान 2 बजे से 4 बजे तक हम पढ़ेंगे, और 4 बजे के बाद फिर से आपको आधे घंटे का रेस्ट दिया जाता है। आप आधे घंटे इधर उधर टहल लो या चाय वगैरह पी लो, ठीक है, जिससे अगर आपको नींद आने लगेगी ना तो गायब हो जाएगी। वापस आपको साढ़े चार बजे पढ़ने बैठना है और साढ़े छह बजे तक आप पढ़ोगे हॉर्टिकल्चर। क्या पढ़ोगे? हॉर्टिकल्चर। देखो आपने एग्रोनॉमी भी कवर कर लिया है, हॉर्टिकल्चर को कवर कर लिया है। सुबह साढ़े पांच बजे से चलना हमने स्टार्ट किया था और साढ़े छह बज चुके हैं, जिसके बीच में हमने बीच बीच में ब्रेक भी लिया है, अच्छा खासा अढ़ाई घंटे का लिया है, आधे घंटे का लिया है, दो घंटे का लिया है, ठीक है। ये पूरा दिन आपका कवर हो गया, लेकिन अभी हमारा सिलेबस कवर नहीं हुआ है। अब साढ़े छह बज गए हैं, उसके बाद फिर ब्रेक है आपके पास डेढ़ घंटे का, साढ़े छह से सात आठ, इसके बीच में आप खाना खा ले। क्या कर ले भाई, खाने का सबका टाइम टेबल अलग अलग होगा तो आप उसके अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो, बट अधिकतर यही टाइम होता है। तो आप साढ़े छह से आठ बजे के बीच में अपना खाना खा ले और ज्यादा नहीं खाए, नहीं तो नींद आएगी। हल्का फुल्का खाना आपको खाना है और वापस आप आठ बजे पढ़ने बैठोगे और एट पी एम से लेकर नाइन थर्टी पी एम तक आप पढ़ोगे एनिमल हस्बेंड्री, पशुपालन विज्ञान, गाय भैंस भेड़ बकरियां, रोग, दूध दही छाछ पनीर। नींद नहीं आना चाहिए इन सबको देख के, याद रखना। तो डेढ़ घंटा आप क्या पढ़ोगे यहां पर आठ से साढ़े नौ बजे तक एनिमल हस्बेंड्री। आपका दिन स्टार्ट हुआ था मॉर्निंग साढ़े पांच बजे, साढ़े पांच बजे से साढ़े नौ बजे तक आपने कंटिन्यू स्टडी की है। इसके बीच बीच में आपको ब्रेक भी अच्छा खासा मिला है और आपने सारे के सारे जो सब्जेक्ट है आपके वो आपने कवर कर लिए हैं बहुत अच्छे तरीके से। अब जब आप दिन भर पढ़ोगे तो हो सकता है कि जब आप पंद्रह दिन, दिन, पंद्रह दिन बाद जब एग्जाम दोगे तो कुछ क्वेश्चंस भूल जाओ। ऐसा होता है अक्सर एग्जाम के अंदर हम भूल जाते हैं, लेकिन हमने पढ़ा है फिर भी याद नहीं आता है। तो आप क्या करो भाई, साढ़े नौ बज गए, साढ़े नौ बजे आपका सारा सिलेबस कंप्लीट हो गया, इसका मतलब हमें सोना नहीं है। आप साढ़े नौ बजे से लेकर सबसे इंपॉर्टेंट स्टार लगा लेना, नाइन थर्टी टू आपको पढ़ना है, चाहो तो आप टेन थर्टी तक या फिर आप यहाँ पे इलेवन पीएम भी कर सकते हो। इसमें आपको जो भी आपने सारा पढ़ा है ना, इन सबका रिवीजन इस डेढ़ घंटे या एक से डेढ़ घंटे के बीच बीच कर लेना है। यह आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद होगा। अगर आप रिवीजन नहीं करोगे ना तो नुकसान में रहोगे। दिन भर जो भी पढ़ो आप उसका रिवीजन साढ़े नौ से साढ़े दस के बीच या ग्यारह बजे तक हो जाना चाहिए और ग्यारह बजे के बाद आपको क्या करना है, सो जाना है गहरी निद्रा में। ग्यारह से बारह, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह घंटे की नींद आपको कम से कम लेनी है। और छह घंटे आप सोओगे, दिन में भी अगर आप एक घंटा सोते हो तो सात घंटे बहुत हैं। चौबीस घंटे में अगर आप छह सात घंटे सो रहे हो तो बहुत हैं। पंद्रह दिन की तो बात है, उसके बाद आप फुल सोना बारह बारह घंटे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कृषि पर्यवेक्षक अगर बनना है तो एक टाइम टेबल आपको अपनाना पड़ेगा अच्छे तरीके से, कम से कम इतनी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, ये रिवीजन क्लास आपको लेनी पड़ेगी, तभी जाके आप कवर कर पाओगे सारा का सारा सिलेबस। अब बहुत सारे आप में से ऐसे भी स्टूडेंट होंगे जिन्होंने अब तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, उनके लिए मैं कुछ नहीं कहूंगा, बस पढ़ते रहे इतना कहूंगा। लेकिन जिन्होंने अपना syllabus एक बार कंप्लीट कर लिया है, आप एक टाइम टेबल बनाए, एक रणनीति बनाए, तभी जाके हम हमारा पूरा का पूरा syllabus कवर कर सकते हैं। मैंने पहले ही बोला है, अगर समय के साथ शिक्षा का सही उपयोग किया, एक तो समय है आपके पास, लेकिन शिक्षा का कोई सदुपयोग नहीं है। कभी भी पढ़ रहे हो, 15 मिनट पढ़े फिर उठ गए, फिर मोबाइल, मोबाइल में सपोज करो आप यूट्यूब का वीडियो देख रहे थे, कोई क्लास आप अटेंड कर रहे थे, ऊपर से मैसेज आ गया, हाय हेलो क्या कर रहे हो, आप पहले उसका रिप्लाई दोगे और उस क्लास को छोड़ दोगे, क्योंकि ये वो मोबाइल है यार, ऐसा होता है अक्सर। तो इन सब चीजों से आपको दूर रहना पड़ेगा। मतलब ऐसी ऐसे फैक्ट सामने आते हैं, जैसे आप वीडियो देख रहे हो इस तरीके से नीचे, आ, आ, नीचे वीडियोस आते हैं बहुत सारे सजेशन में, उसमें लिखा हुआ आएगा सात अजीबो गरीब चीजें जो आपने कभी भी नहीं देखी है। मन नहीं मानेगा आपका, आप उस वीडियो को चला के देखोगे, जो आपकी क्लास है ना उसको आप बंद कर दोगे। तो ये सब कुछ चीजें आपको बंद करनी पड़ेगी, तभी जाके आप अपना syllabus कवर कर सकते हो अच्छे तरीके से। एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके पास है कृषि पर्यवेक्षक, क्योंकि पता नहीं आगे कितने साल बाद वापस वैकेंसी आए, इसीलिए क्यों ना इस समय के अंदर इतने अच्छे तरीके से मेहनत की जाए कि हमारा सिलेक्शन हो जाए। I hope जो भी मैंने आपको बताया है सारा का सारा आपको समझ में आया होगा। अगर कुछ भी आपको पूछना है तो इस वीडियो के नीचे चैट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं, आपको रिप्लाई दिया जाएगा। तो इस वीडियो में मैंने आपको कोई टॉपिक नहीं बताया है, सिर्फ आपको एक टाइम टेबल का मैनेजमेंट बताया है कि किस तरीके से आपको अपने टाइम को मैनेज करना है, इन 15 दिन में कैसे कितना कितना समय किस सब्जेक्ट को देना है। अब अगर आप जानना चाहते हो कि इन 15 दिनों के अंदर हम एग्रोनॉमी में, हॉर्टिकल्चर में, एनिमल हस्बेंड्री में ऐसे कौन-कौन से टॉपिक है जो इंपॉर्टेंट है, जहां से क्वेश्चन आता ही आता है, वो टॉपिक आप हमें बता दो, तो बिल्कुल आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जो भी आपको पूछना है कमेंट कर देना, उसके ऊपर वीडियो बना दिया जाएगा और आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा बहुत जल्द से जल्द। मुझे आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। और आप सभी स्टूडेंट एक बार इस वीडियो को लाइक कर दे, अधिक से अधिक शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जय जवान जय किसान लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। और जिन्होंने अब तक CAPTAIN AGRO ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, डाउनलोड जरूर कर ले, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, क्योंकि CAPTAIN AGRO ऐप के ऊपर जल्द ही टेस्ट सीरीज आने वाली है, उसका पता आपको ऐप से लग जाएगा, तो आप ऐप डाउनलोड करें, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और जो लोग चैनल आप ऐप डाउनलोड करें, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और जो लोग चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। हम मुलाकात करेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप सभी को मेरा राम राम, नमस्कार, जय जवान जय किसान, जय हिंद फ्रेंड, बाय बाय। आपका दिन शुभ मंगलमय हो।